हेलो फ्रेंड, मैं मोनिका। आज मैं आपके लिए लाई हूँ कान्हा जी का प्रिय भोग पंजीरी, जो कि जन्माष्टमी में हर घर में बनाई जाती है। और पंजीरी लड्डू गोपाल जी का प्रिय भोग है, तो आप इसे ज़रूर बनाएं। और ये पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाएगी। इसे बनाना बहुत आसान है। तो आज मैंने इस धनिए की पंजीरी को कैसे बनाया, चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। पंजीरी बनाने के लिए गैस पे कोई भी एक कढ़ाई या पैन रख देंगे, उसमें हम डालेंगे एक चम्मच देसी घी। घी को थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। घी गर्म होने के बाद में हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे 10 से 12 काजू को इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। 10 से 12 बादाम, उसे भी हमने इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लिया था। आप चाहें तो इसमें किशमिश और ताल मखाने, अखरोट भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ बादाम और काजू डालूंगी और उसे लगातार चलाते हुए देसी घी में हम इस तरह से भून लेंगे। इस तरह से देसी घी में ड्राई फ्रूट्स भूनने से उनका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो आप ड्राई फ्रूट्स को देसी घी में ज़रूर भूनें और इसे हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे ताकि ये एकदम से ब्राउन ना हो। बस हमें इसे एक से डेढ़ मिनट तक ही भूनना है। मैंने यहाँ पे बादाम और काजू को अच्छे से घी में फ्राई कर लिया है एक से दो मिनट के लिए। अब इस हमें हम एक कटोरी में निकाल देंगे। उसी कढ़ाई में हम डालेंगे एक चम्मच देसी घी फिर से। और मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है धनिया पाउडर। पंजीरी बनाने के लिए हमेशा धनिया पाउडर जो वो थोड़ा सा हल्का सा अगर दरदरा हो तो उससे बहुत ही टेस्टी पंजीरी बनती है। अगर आपके पास धनिया पाउडर ज़्यादा दरदरा नहीं है तो आप बारीक धनिया पाउडर से भी पंजीरी बना सकते हैं। बस उसे सेकते समय गैस का फ्लेम को हमें स्लो रखना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे मीडियम गैस पे इसे दो से तीन मिनट तक लगातार चलाते हुए भून लूँगी। आधी छोटी चम्मच देसी घी हम इसमें और डाल देंगे। जितना ज़्यादा इसमें देसी घी रहेगा उतनी ही टेस्टी हमारी पंजीरी बनके तैयार होगी। धनिए को आप जब भी भूने तो एक चीज़ का ध्यान रखें कि इसे हमें लगातार चलाते हुए भूनना है ताकि ये कढ़ाई में नीचे से एकदम से लगे ना। अगर आप इसे नहीं चलाओगे तो ये एकदम से नीचे से लग जाएगा और इसका टेस्ट कड़वा आएगा। तो मैंने यहाँ पे धनिए को लगभग तीन मिनट तक भून लिया था मीडियम गैस पर। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है। पंजीरी के लिए बस हमें इसी तरह का धनिया चाहिए, ज़्यादा नहीं पकाना है। अब हम गैस का फ्लेम यहाँ पे बंद कर देंगे और इससे हम उतार लेंगे नीचे। ये देखिए कलर कितना अच्छा लग रहा है।
इसे हम एक बड़े बाउल में शिफ्ट कर देंगे, जिस धनिए को हमने देसी घी में दो से तीन मिनट तक भूना था। और इसे आपको तेज़ गैस पे नहीं भूनना है, ध्यान देंगे। उसी कटोरी के नाप का हमने धनिया पाउडर लिया था, उसी के नाप का हम लेंगे एक कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बुरादा, वो हम इसमें मिला देंगे। और मैंने यहाँ पे ली है थ्री फोर्थ कप पीसी हुई चीनी। चीनी आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और जो ड्राई फ्रूट्स हमने बादाम और काजू घी में सेक के रखे थे वो भी हम इस पंजीरी में मिला देंगे। तो देखा कितनी आसानी से पाँच मिनट में ये पंजीरी का प्रसाद बन गया है। और इन सभी चीज़ों को हम एकदम अच्छे से चम्मच से मिला देंगे। लड्डू गोपाल जी का प्रिय भोग धनिए की पंजीरी बनके तैयार है और इसे बनाने में हमें लगभग पाँच से छः मिनट का ही समय लगा है फ्रेंड। तो इस जन्माष्टमी आप इसे बनाएं और लड्डू गोपाल जी को ज़रूर भोग लगाएं, ये उनका प्रिय भोग है। तो आपको मेरी ये पंजीरी की रेसिपी कैसे लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपने देखा ये कितनी जल्दी बन के तैयार हो गई। और इसे आप पूरे पंद्रह से बीस दिनों तक एयर टाइट डब्बे में भर के रख सकते हैं। और जब भी आपका कुछ अच्छा सा मीठा खाने का मन करे तभी भी आप ये धनिए की पंजीरी खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। तो इस जन्माष्टमी आप बनाएं ये धनिए की पंजीरी और इन्जॉय करें। आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और मेरे चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड सब्सक्राइब कर ले। Bye bye.